जंगल सफारी दोस्तो आज हम लोग बात करने जा रहा हैं टाइगर वसेस राइनो की कंपरिजन के लिए हम लोग लेंगे बंगॉल टाइगर और इंडियन राइनो को क्योंकि दोनों के रेंज उबर लैप करते हैं इंडिया के काजी रेंगा नेशनल पार्क में और अक्सर द तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले बात कर लेते हैं साइज और वेट की दोस्तो मेल बेंगॉल टैगर का वजन ऑन अवेज 220 केजी के एराउंड होता है और अवेज लेंथ एराउंड 3.1 मिटर यानि की करीब 10.2 फीट फ्रम हेट टू टेल होती है शूल्डर हाइट ऑन अवेज 3.3 फीट तक होती है वही मेल इंडियन राइनो का लेंथ फ्रम हेट टू टेल होता है 14.7 फीट तक शूल्डर हाइट 6 फीट तक हो सकती है वाजन ऑन अवेज 200 केजी के एराउंड होता है विद दे लाज़ेस्ट वन एवर वेटेट 4,000 केजीज फीमेल मेल की तुलना में थोड़ी चोटी और कम भारी होती है तो क्लियरली साइज और वेट के मामले में राइनो काफी आगे है अब बात कर लेते हैं बाइट फोर्स की दोस्तो टाइगर का बाइट फोर्स 1050 PSI है इतना बाइट फोर्स बोन्स को क्रस्ट करने के लिए काफी है वहीं इंडियन राइनो का हौन काफी छोटा होता है अन एवरेज 65 फिंच तक होता है इंडियन राइनो वैसे अपने हौन का कम और शार्प इंसीजर तीच का ज्यादा इस्तमाल करते हैं लड़ाई के लिए कुल मिलाकर मुझे लगता है टाइगर के बाइट फोर्स भारी पड़ जाएगा राइनो के हौन्स पे सो यह राउंड टाइगर के नाम स्पीड और अजिलिटी की बात करें तो बेंगॉल टाइगर 65 km per hour के स्पीड से दोड़ सकता है इन शौट बर्स और काफी फूर्तिला होता है जो कि इसे हीरन जैसे तेज सिकार को पकड़ने में मदद करता है वहीं इंडियन राइनो भी ज्यादा पीछे नहीं है यह 55 km per hour के स्पीड से दोड़ सकता है अपने भारी बर्कम सरीर को लेकर अब बात करते हैं वनान वन फाइट्स की सबसे पहले राइनो स्टैब्स दि टाइगर दोस्तो टाइगर is born to kill, राइनो is born to charge राइनो अपने भारी बर्कम सरीर और नोकिले खौन को लेकर अगर टाइगर को ठोकता है तो टाइगर का हाई चांस है कि इसे गहरी चोट लग जाएगी या मौत भी हो सकती है पर राइनो स्टैब्स दे टाइगर, दे लैटर स्टैंस नो चांस पर रियर लाइफ में ऐसा होने के चांसे बहुत कम है क्योंकि टाइगर बहुत फूर्टीला और इंटेलिजन्ट है दूसरा सिनेरिय हो सकता है टाइगर अम्बुसेस एन हरासेस दे राइनो रियर लाइफ में टाइगर राइनो को कभी सामने से अटैक नहीं करेगा ये रैनो को अम्बुस करेगा और अपने पंजो और बाइट फोर से छोटे-छोटे घाओ पहुचाएगा राइनो की मोटी खाल पे राइनो को हरास करेगा इस तरह से संगर्स लंबा चलेगा पर अल्टिमेटली अगर टाइगर राइनो के हौंस से बस्ता रहा तो था के हरे राइनो की अंत में जान ले ही लेगा काजी रंगा नेशनल पार्क में अक्सर रंग राइनोज टाइगर के हथे चड़ते रहते हैं कभी कभार दोनों ही मर जाते हैं संगर्स में कुल मिलाकर मुझे ये लगता है कि टाइगर और राइनो की लड़ाई काफी क्लोज होगी जिसमें ज्यादातर ऑकेशन्स में टाइकर जीतेगा और कुछ ऑकेशन्स में ड्रा या फिर राइनो की जीत भी हो सकती है आपको क्या लगता है नीचे कमेंट्स में लिखके बताइए उमीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर आप भी एनिमल और निचर लवर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए लाइक बटन और बिल आइकन को दबा दीजिए ताकि आगे आगे आनले वीडियो की नोडिफिकेशन आपको मिलती रहे और अटिन में नेक्स वीडियो से यू बाइ बाइ